हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो माई चैनल लता की लाइबरेरी आज मैं आपके लिए बहुती सुंदर और बहुती आसान सिंगल कलर का पैटर्न लेके आई हूँ ये देखे इस पैटर्न को आप और प्रोजक्ट में डाल सकते हैं लेडिज के लिए गल्स के लिए और बेबीज के लिए इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप पे भी डाल सकते हैं देखे बनके ये बहुती सुंदर आता है इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टिपल में फंदे डालने प्लस हमने 5 फंदे एस्ट्रा डालने यहने की चार के जोड़े के इसाफ से हम फंदे डालेंगे और 5 फंदे हमने एस्ट्रा डालेने हैं और 10 नंबर की सलाई पे हमने यह पैटर्न बना लेना है दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कीजिए न्यू वीडियो की नोट्फिकेशन के लिए बेल आइकन दवाना न भूलें वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें फ्रंट साइड से हमारा यह पैटर्न बनना इस्टार्ड होता है अब दे देखे एस्ट्रा फंदा उतार लेना है फिर देखे धागा अपनी साइड को करेंगे और तीन फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो और तीन फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बुन देंगे फिर धागा अपनी साइड करेंगे और तीन फंदे उल्टे बुनेंगे ये हमारी पैटरन की फर्स्ट रो है फ्रंट साइड से तीन फंदे उल्टे बुन दिये फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे बुनेंगे ये देखे एक ये दो और तीन ये तीन फंदे उल्टे बुनें फिर धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा बुन लेंगे एक फंदा सीधा फिर धाग अपने साइड तीन फंदे उल्टे इस तरह हमने फ्रंट साइड से अपने पैटरन की फर्स्ट रो कम्प्लीट कर लेनी है यह पैटरन की फर्स्ट रो कम्प्लीट हो गई अब देखिए बैक साइड से से किंड रो अब से किंड रो में देखे एश्ट्रा फंदा उतार लेंगे और देखिए फ्रंट साइड से जो फंदा सीधा आया है वो बैक साइड से उल्टा आएगा फिर देखे धागा पीछे करेंगे अब देखे फ्रंट साइट से जो फंदे उल्टे आए हैं वो बैक साइट से सीधे आएंगे तो तीन फंदे सीधे बुनेंगे फिर धागा अपनी साइट करेंगे अब देखे फ्रंट साइट से जो फंदे सीधा आए है बैक साइट से उल्टा आएगा फिर धागा पीछे अब देखे फ्रन्ट साइट से तीन फंदे उल्टे आए हैं तो बैक साइट से तीन फंदे सीधे आएंगे इस तरह हमने बैक साइट से से किंडो कम्प्लेट कर लेनी है ये बैक साइट से हमारी से किंडो कम्प्लेट हो गई अब देखे फ्रन्ट साइट से थर्ड रो अब थर्ड रो में देखे पहला फंदा उतार लेंगे ये एस्ट्रा फंदा है फिर धागा पीछे ही रहेगा और देखे जो ये तीन फंदे उल्टे हैं इनको हमने सीधा बुन और तीन ये तीन फंदे सीधे बुने फिर धागा अपनी साइड अब देखे जो एक सीधा फंदा है इसको हमने उल्टा बुने ये फ्रन्ट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो है फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुन देंगे फिर धागा अपनी साइड एक फंदा उल्टा बुनेगे फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे बुनेगे इस तरह हमने फ्रन्ट साइड से पैटर्न की थर्ड रो कम्प्लेट कर लेनी है ये फ्रन्ट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कम्प्लेट हो गई आप देखे बैक साइड से फोर्ट रो अब फोर्टरो में दिखे एश्ट्रा फंदा उतार लेना है फिर धागा पीछे करेंगे और दिखे जो एक सीधा फंदा है यह दिखे इस पे हमने तीन फंदे बना लेने देखे एक धागा अपनी साइड दो और फिर एक बार इस फंदे को बुनेंगे तो ये तीन हो जाएंगे तो एक फंदे से हमने तीन फंदे बना दिये फिर धागा अपनी साइड आप देखे नेस्ट ये तीन उल्टे फंदे हैं इनको हमने एक साथ बुन लेने हैं तो देखे एक, दो, और तीन, ये धागा अपनी साइड, ये तीन का एक कर लेने, ये तीन का एक कर दिया, फिर धागा पीछे, फिर देखे एक सीधा फंदा आ जाता है, इस सीधे फंदे पर हमने तीन फंदे बना लेने, तो देखे एक, धागा अपनी साइड, दो, और बुन के तीन, त फिर धागा अपनी साइड करेंगे और तीन का एक कर लेंगे ये तीन फंदे हैं इनको हमने एक साथ बुन लेना ये तीन का एक है ये तीन का एक हो गया फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदे से हमने तीन फंदे बना लेंगे तो देखे ऐसे सीधे में सलाइड डालेंगे एक फंदा बन गया धागा अपनी side 2 और भुन के 3 ये हमारी pattern की back side से 4th row है फिर देखे धागा अपनी side 3 का 1 कर लेंगे फिर धागा पिछे 1 का 3 कर लेंगे इस तरह हमने back side से अपनी 4th row complete कर लेनी है हुआ है ये देखे ये बैक साइड से हमारी फोर्तरो कम्बलीट हो गई अब देखे फरंट साइड से फिप्तरो अब फिप्तरो में हमारा पैटन रिपीट होगा अब देखे, repeat की एक row मैं आपको दिखा देती हूँ, एक फंदा, extra वाला उतार लेना है, फिर देखे, ये next फंदा हमने सीधा बुनना है, एक फंदा सीधा, फिर देखे, धागा अपनी side करेंगे, और देखे, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, तो देखे, जो हमने एक फंद एक, दो, और तीन, तो देखे, ये हमारा pattern repeat भी हो रहा है, और साथ में shift भी हो रहा है, फिर धागा पीछे करेंगे, और देखे, जो तीन फंदे से हमने एक फंदा बनाए है, देखे, हमने इस फंदे को सीधा बुनना है, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी side, तीन फंद उल्टे बुनेंगे फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी साइड तीन फंदे उल्टे बुनेंगे उल्टे बुनेंगे यह फ्रंट साइड से हमारी फिप्त्रो कम्प्लीट हो गई फिप्त्रो में हमारा पैतरन repeat और shift हुआ इसतरों हमने अपने पैतरन को repeat करते जाने है और साथ में shift करते जाने है और बनके देखी हमारा पैतरन कुछ इस तरह से आजाएगा दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो किरपया लाइक करे, सियर करे, कमेंट करे और आप हमारे चैनल में नहीं हो तो प्लीज सस्क्राइब करना न भूले